बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to IT series tutor channel. अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रिंग्स के साथ इस्तेमाल होने वाले built in function S T R N C M P की और देखेंगे कि ये फंक्शन किस तरह और किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। टॉपिक को थ्योरेटिकली कवर करने के बाद आखिर में एक प्रोग्राम की मदद से हम इस कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन भी देखेंगे। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि S T R N C M P function क्या है। एक्चुअली ये एब्रीविएटेड फॉर्म है string number of character comparison का। ये एक ऐसा फंक्शन है जिसकी मदद से हम दो स्ट्रिंग्स को कैरेक्टर बाय कैरेक्टर कंपेयर कर सकते हैं। अब जब मैं कंपैरिजन की बात करता हूँ या कंपेयर करने की बात करता हूँ तो एक्चुअली हम बात कर रहे हैं इनके आस्की कोड्स को कंपेयर करने की। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास दो स्ट्रिंग्स हैं जिसमें से पहली स्ट्रिंग IT series की है जिसमें आई और टी अपर केस में है और सीरीज में से एस अपर केस में है और बाकी तमाम कैरेक्टर्स लोअर केस में है, और दूसरी स्ट्रिंग वो टोटल लोअर केस में है लेकिन उसके कैरेक्टर सेम है यानी IT series ही उसमें मौजूद है। अब अज्यूम कीजिए कि हम इन दो स्ट्रिंग्स में से तीन कैरेक्टर्स को कंपेयर करना चाहते हैं या चार कैरेक्टर्स को कंपेयर करना चाहते हैं, तो इस सूरत में इन दोनों स्ट्रिंग्स की पहले चार कैरेक्टर्स को कंपेयर किया जाएगा, उनके आस्की कोड्स को कंपेयर किया जाएगा। स्क्रीन पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक कैपिटल आई का चूंकि आस्की कोड 73 है जबकि लोअर केस आई का आस्की कोड 105 है, तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्ट्रिंग है, यहाँ पे हम अजम्पशन ले लेते हैं कि ऊपर वाली जो स्ट्रिंग है जिसमें आई और टी अपर केस में है, ये हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग है और नीचे वाली स्ट्रिंग जो है वो हमारी सेकंड स्ट्रिंग है। तो फर्स्ट स्ट्रिंग का जो पहला कैरेक्टर है उसका आस्की कोड कम है, तो पहले कैरेक्टर के आस्की कोड में से दूसरे कैरेक्टर का आस्की कोड जब माइनस किया गया तो एक नेगेटिव की वैल्यू बच गई। बिल्कुल इसी तरह से कैपिटल टी को लोअर केस टी से जब कंपेयर किया जाएगा तो 84 में से 116 की वैल्यू जब माइनस की जाएगी तो फिर एक नेगेटिव वैल्यू बन जाएगी। तो अब ये दो नेगेटिव वैल्यूज इकट्ठी हो जाएंगी। इसी तरह से कैपिटल एस के साथ जब लोअर केस एस को कंपेयर किया जाएगा तो यहाँ पे भी कैपिटल एस की चूंकि आस्की वैल्यू 83 है तो 83 में से जब 115 की वैल्यू माइनस की जाएगी जो कि लोअर केस एस की आस्की वैल्यू है, इस सूरत में भी एक नेगेटिव वैल्यू प्रोड्यूस होगी। और चौथे कैरेक्टर में चूंकि 101 में से जब 101 को माइनस किया जाएगा तो 0 बच जाएगा। तो एज अ होल अगर हम देखें तो इन चार कैरेक्टर्स के कंपैरिजन में जो फर्स्ट स्ट्रिंग के कैरेक्टर्स हैं उसमें से सेकंड स्ट्रिंग के कैरेक्टर्स को माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचती है वो एक माइनस की वैल्यू है। और S T R N compare function एक इंटीजर वैल्यू ही हमें रिटर्न करता है और वो इंटीजर वैल्यू या जीरो हो सकती है या जीरो से कम हो सकती है या जीरो से ज्यादा हो सकती है। अब लेस देन जीरो वैल्यू तब होगी जब हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग के जो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कंपेयर किए जा रहे हैं अगर वो कम हों सेकंड स्ट्रिंग के उन स्पेसिफाइड नंबर ऑफ कैरेक्टर्स से। जीरो की वैल्यू तब रिटर्न होगी जब फर्स्ट स्ट्रिंग और सेकंड स्ट्रिंग के कैरेक्टर्स की आस्की वैल्यूज एग्जैक्टली सेम होंगी। और ग्रेटर देन जीरो की वैल्यू कब रिटर्न की जाएगी? जब आपकी फर्स्ट स्ट्रिंग के स्पेसिफाइड नंबर ऑफ कैरेक्टर्स बड़े होंगे, वैल्यू में ज्यादा होंगे सेकंड स्ट्रिंग के उन स्पेसिफाइड नंबर ऑफ कैरेक्टर्स से। आइए अब नजर डालते हैं इस फंक्शन के सिंटेक्स पे। तो सिंटेक्स बहुत आसान है, आप अपने फंक्शन का नाम लिखते हैं S T R N C M P और फिर आप तीन पैरामीटर्स प्रोवाइड करते हैं इस फंक्शन को।
आप फर्स्ट स्ट्रिंग प्रोवाइड करते हैं, कॉमा के बाद आप सेकंड स्ट्रिंग प्रोवाइड करते हैं और फिर कॉमा के बाद आप नंबर ऑफ कैरेक्टर्स जो कंपेयर करना चाहते हैं उसकी वैल्यू आप इस फंक्शन को प्रोवाइड करते हैं। आइए अब एक प्रोग्राम की मदद से इस कॉन्सेप्ट को मजीद क्लियर करते हैं। यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि मैंने DEV C++ में पहले से एक प्रोग्राम टाइप और सेव कर रखा है और चूंकि हम यहाँ पे स्ट्रिंग से रिलेटेड एक बिल्ट इन फंक्शन को यूज़ करना चाहते हैं इसलिए मैंने हेडर फाइल में स्ट्रिंग डॉट हेडर फाइल को भी शामिल किया है। हमारा प्रोग्राम शुरू हो रहा है लाइन नंबर सेवन पे, जहाँ पे मैंने चार डाटा टाइप के साथ दो स्ट्रिंग्स डिक्लेयर की हैं str1 और str2 के नाम से। दोनों की लेंथ एग्जैक्टली सेम है, यानी 50 कैरेक्टर्स हर एक स्ट्रिंग में स्टोर किए जा सकते हैं। इसके बाद लाइन नंबर एट पे मैंने इंटीजर डाटा टाइप के साथ दो वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हैं, जिनमें से एक का नाम ch और दूसरे का r है। तो हमने लाइन नंबर नाइन पे cout ऑब्जेक्ट की मदद से एक मैसेज जनरेट किया एंटर स्ट्रिंग वन, और फिर cin dot get line function की मदद से हमने यूजर के इनपुट करदा स्ट्रिंग str1 नामी स्ट्रिंग वेरिएबल में स्टोर कर दी। इसी तरह से लाइन नंबर 11 पे दोबारा से हमने एक प्रॉम्प्ट जनरेट किया एंटर स्ट्रिंग 2, और लाइन नंबर 12 पे हमने cin dot get line function का दोबारा इस्तेमाल किया और str2 नामी स्ट्रिंग वेरिएबल में हमने सेकंड स्ट्रिंग भी स्टोर कर दी। उसके बाद हमने एक प्रॉम्प्ट या मैसेज दिया यूजर को enter number of characters to compare, कि अब आप वो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स एंटर करें जो कि आप कंपेयर करना चाहते हैं, और उसे हमने सी इन ऑब्जेक्ट की मदद से स्टोर कर लिया ch नामी वेरिएबल में। और यहाँ पर देखिए हम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं strncmp और वो तीनों पैरामीटर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। ये हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग हो गई, ये सेकंड स्ट्रिंग हो गई, और ch यानी कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स को कंपेयर किया जाएगा, और जो रिजल्ट होगा वो रिटर्न होने के बाद स्टोर हो जाएगा r वेरिएबल में, क्योंकि यहाँ पे हम रिजल्ट को असाइन कर रहे हैं वेरिएबल r को। लाइन नंबर 16 पे देखिए हम इफ की मदद से ये डिटरमिन कर रहे हैं कि फर्स्ट स्ट्रिंग बड़ी है या दोनों स्ट्रिंग्स बराबर हैं या सेकंड स्ट्रिंग बड़ी है। तो हमने यहाँ कंडीशन इंपोज की कि अगर r बड़ा है जीरो से, और r जीरो से बड़ा कब होगा, ये उसी सूरत में होगा अगर फर्स्ट स्ट्रिंग ग्रेटर होगी, बड़ी होगी सेकंड स्ट्रिंग से। तो हमने यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले करवा दिया string one is greater than string two. Else if में हमने सेकंड कंडीशन इंपोज की कि अगर r बराबर हो जीरो के, इस सूरत में दोनों स्ट्रिंग्स इक्वल होंगी। तो हमने सी आउट ऑब्जेक्ट की मदद से string one is equal to string two का मैसेज स्क्रीन पर डिस्प्ले करवा दिया। और अगर ये दोनों कंडीशंस ट्रू नहीं होती, इसका मतलब ये होगा कि लेस देन जीरो की वैल्यू रिटर्न की गई है, इसलिए हमने एल्स पार्ट में string one is less than string two का मैसेज डिस्प्ले करवा दिया। आइए अब इस प्रोग्राम को कंपाइल और एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से काम करेगा। देखिए एंटर स्ट्रिंग वन, तो मैं अगर वही स्ट्रिंग एंटर करूं IT series और उसके बाद एंटर स्ट्रिंग टू, अब की बार मैं लोअर केस में IT series टाइप करता हूं। और यहाँ पे ये बात फिर बता रहा चलूं कि ये केस सेंसिटिव है फंक्शन, क्योंकि आस्की कोड की बेस पे कंपैरिजन होना है और लोअर केस और अपर केस के जो कैरेक्टर्स हैं इनके आस्की कोड्स डिफरेंट है। Enter number of characters, let's say कि मैं फाइव नंबर ऑफ कैरेक्टर्स को कंपेयर करना चाहता हूं और मैं एंटर की प्रेस करता हूं तो देखिए string one is less than string two का मैसेज हमारे पास डिस्प्ले।